Hello guys and back with another video. और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग चेक करेंगे कि कैसे हम हमारा लोकल नेटवर्क जो है हम ओवर द इंटरनेट एक्सेस करेंगे विदाउट एनी स्टैटिक आईपी। मैंने इसका ये पहले भी वीडियो में बात करी थी जिसमें हमने उबंटू सर्वर को यूज़ किया था और उसके अंदर एक एचटीटीपी का सर्वर हमने जैम्प के थ्रू इनेबल किया था एंड उसको हमने एक्सेस किया था ngrok के थ्रू एक एचटीटीपी टनल हमने ओपन करी थी और उसे हमने वेब सर्वर भी एक्सेस किया था और साथ ही साथ में हमने वहाँ पे एक एक एस एस एच सर्वर भी एक्सेस किया था जिससे हमने पोर्ट नंबर 22 TCP का जो टनल है वो ओपन किया था और वो हमने एक्सेस किया था ओवर द इंटरनेट. आज यही कंसेप्ट मैं इसके अंदर यूज़ करने वाला हूँ, बट इस केस में आज मेरे पास में मल्टीपल सर्विसेज रहेंगी जिसके अंदर मेरा दो वेब सर्वर्स रहेंगे, एक गेमिंग सर्वर रहेगा, एक मीडिया सर्वर रहेगा और कैमरा सर्विलियंस सर्वर हो सकता है और राउटर हो सकता है। तो ऐसी काफ़ी सारी मल्टीपल सर्विसेज अगर आपकी एक खुद एक पर्टिकुलर होम नेटवर्क के अंदर या इंटरनल नेटवर्क के अंदर है तो आपको मल्टीपल सर्विसेज ओपन करनी पड़ सकती हैं T C ngrok के थ्रू। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ एक ही टनल ओपन करेंगे टी सी पी का और उससे सारा हम आ, हमारा होम नेटवर्क है वो उसको एक्सेस करने का ट्राई करेंगे। तो इस कंसेप्ट के अंदर मैं यूज़ करने वाला हूँ प्रॉक्सी। तो सबसे पहले बेसिकली हम लोग समझ लेते हैं कि proxy server क्या होता है। तो proxy server का कंसेप्ट ये है कि एक गेटवे है इंटरनेट और हमारे क्लाइंट के बीच का। फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई भी रिक्वेस्ट करी, फॉर एग्जांपल ये आपका एक कंप्यूटर है जिसके अंदर आपने यूट्यूब डॉट कॉम सर्च किया और आपने proxy server कॉन्फ़िगर करके रखा है, तो एक गेटवे रहेगा। सबसे पहले ये रिक्वेस्ट जाएगी इस proxy server के पास में एंड ये proxy server फिर इस इंटरनेट को देगा यूट्यूब डॉट कॉम अगर ये सर्च कर रहा है तो, और ये फिर वापस रिटर्न करेगा यूट्यूब डॉट कॉम के जितने भी कंटेंट है जो भी आपने रिक्वेस्ट करी है, और ये फिर proxy server आपको वापस रिटर्न करेगा। So it's basically a gateway between internet and your client machine. तो इसका बेनिफिट क्या होते हैं, इससे आप कैशिंग कर सकते हैं। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर खुद से कैशिंग सर्वर क्रिएट किया था, तो वहाँ पे हमने पूरी की पूरी वीडियो ही स्टोर करके रख ली थी। मतलब एक मीडिएटर हम लोगों ने काइंड ऑफ बोल सकते हैं उसको, मीडिएटर हमने क्रिएट किया था। बेसिकली इसके अंदर squid proxy का squid proxy हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो squid proxy का बेनिफिट ये है कि वो ऑटोमेटिक स्टैटिक कंटेंट जितने भी होते हैं वेबसाइट के, फॉर एग्जांपल आपने कोई भी वेबसाइट सर्व करी, उसके जितने भी स्टैटिक कंटेंट हो गए, मीडिया, उसकी इमेजेस, वो ऑटोमेटिकली इसके सर्व इसके कैशे में स्टोर करके रख लेगा। तो इसका बेनिफिट ये है कि जब भी आप नेक्स्ट टाइम इसको इंटरनेट से एक्सेस करेंगे तो वो सबसे पहले अपनी लोकल कैशिंग में चेक करेगा कि वो लोकल कैशिंग में अगर उसके कुछ कंटेंट अवेलेबल होंगे तो वो डायरेक्टली आपको उसके लोकल सर्वर से पास कर देगा, ना कि इंटरनेट से चलाते हुए। इससे हमारी डेटा बैंडविड्थ बचेगी और काफ़ी फास्ट भी हो जाएगा हमारा जितना भी पेज के व्यू पेज जैसा पेज रेंडरिंग जो होती है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी, क्योंकि लोकल नेटवर्क से ही हमारा जो कैशे है वो जो भी कंटेंट है वो लेकर आ रहा है। तो कैशिंग हो गया। सेकंड हो गया, हम पूरा नेटवर्क के ट्रैफिक को कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास मल्टीपल क्लाइंट्स है और मल्टीपल, फॉर एग्जांपल कंसिडर करते हैं कि हमारी एक लैब है। अब उस लैब के अंदर आपके पास मल्टीपल कंप्यूटर्स है और मल्टीपल रिक्वेस्ट जो है वो सेंड कर रहे हैं और आपको ये चेक करना है कि इस कंप्यूटर ने कोई पर्टिकुलर रिक्वेस्ट कब करी है और किसने करी है। तो आप सारा नेटवर्क का कंट्रोल कर सकते हैं, सारी आईपी एड्रेसेस आपको लोकल इंटरनेट की उसके अंदर मिल जाएगी और उसके अंदर वही मिल जाएगा कि किसने कौन सा रिक्वेस्ट किया है। फॉर एग्जांपल ये फर्स्ट कंप्यूटर हो गया, ये सेकंड कंप्यूटर हो गया और थर्ड कंप्यूटर हो गया। फर्स्ट कंप्यूटर कंप्यूटर ने सर्च किया यूट्यूब डॉट कॉम और सेकंड कंप्यूटर ने सर्च किया, थर्ड कंप्यूटर ने सर्च किया यूट्यूब डॉट कॉम, सेकंड ने सर्च किया for example Ozone digital dot in जिस पे हमने अभी एक्सपेंस ट्रैकर बनाया है वो, और फर्स्ट कंप्यूटर ने गूगल डॉट कॉम सर्च किया। तो अब हमको ये चेक करना है कि गूगल, ओजोन डिजिटल और यूट्यूब किसने किसने सर्च किया है, तो इसका सारा रिकॉर्ड proxy server के अंदर रहता है। थर्ड ये हो गया कि आप कोई भी वेबसाइट को ब्लॉक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं नहीं चाहता कि यूट्यूब डॉट कॉम या गूगल डॉट कॉम या कोई भी बैड वेबसाइट आपको जो भी लगती है, एग्जांपल के लिए मैं यूट्यूब और गूगल का ले रहा हूँ, तो आपको इसको ओपन नहीं करना है। हालांकि ये सारा केस जो है वो स्कूल या कॉलेजेस के सिस्टम में होता है कि यूट्यूब और गूगल वगैरह ओपन नहीं करने देते हैं, तो वो भी सब प्रॉक्सी कॉन्फ़िगरेशन होती है। आप सारी वेबसाइट को ब्लॉक कर सकते हैं, इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने proxy server की बात कर ली। तो अब proxy server के अंदर भी दो कंसेप्ट आते हैं। इसके अंदर एक फॉरवर्ड प्रॉक्सी आता है और एक reverse proxy आता है। तो फॉरवर्ड प्रॉक्सी का सिंपल सा एग्जाम्पल है हमारा कॉलेज या स्कूल का नेटवर्क, जिसमें आपको यूट्यूब या फेसबुक ओपन करने को नहीं मिलता है। उसमें क्या होता है कि क्लाइंट जो होता है वो कम्युनिकेट करता है इंटरनेट के इंटरनेट को और proxy server को, मतलब एक गेटवे बीच में रहता है, ऑब्वियसली बात है। क्लाइंट कम्युनिकेट करता है proxy server को और proxy server कम्युनिकेट करता है इंटरनेट को, और फिर इंटरनेट वापस रिटर्न करता है proxy server को और proxy server से वापस हमारे क्लाइंट मशीन को। और जो reverse proxy होता है वो reverse proxy में क्या होता है कि हम ओवर द इंटरनेट हमारे इंटरनल नेटवर्क को एक्सेस करने का ट्राई करते हैं। इस केस में proxy server, reverse proxy server use आता है। आपने क्या किया, आपने इस वाले सर्वर को फॉर एग्जांपल एक्सेस करने की कोशिश करी जिसके अंदर आपकी कोई वेबसाइट होस्टेड है। तो मैंने क्या किया, ये हूँ मैं क्लाइंट, ये मेरा क्लाइंट है। फॉर एग्जांपल ये हो गया आईफोन फॉर एग्जांपल, और मैंने इसको एक्सेस करना चाहा मेरा कोई वेबसाइट जो कि मेरे एक इंटरनल नेटवर्क से कनेक्टेड है, तो ये रिक्वेस्ट जाएगी मेरे proxy server को और मेरा इस proxy server रिक्वेस्ट जो है वो भेजेगा मेरे वेब सर्वर को। वेब सर्वर के कंटेंट उठ के आएंगे वापस proxy server में और ये वापस मुझे रिटर्न कर देगा। तो इसका फ़ायदा ये है कि हमको कॉन्फ़िगर सिर्फ एक ही सर्वर करना पड़ेगा और इसमें हम मल्टीपल सर्विसेज जो हमारे लोकल इंटरनेट की होती है उसको हम एक्सेस करेंगे। ओके गाइस, सो अभी हमने बेसिक कंसेप्ट इसका समझ लिया फॉरवर्ड प्रॉक्सी का कि हम करने क्या वाले हैं, और हमने ओवरऑल कंसेप्ट समझ लिया कि मैं इसके अंदर करने क्या वाला हूँ कि सारे हम लोग एक्सेस करेंगे हमारे होम नेटवर्क को एक ही टनल के ऊपर। तो अभी इस वीडियो को मैं पार्ट में बनाने वाला हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी जो है वो लंबा चला जाएगा, ड्यूरेशन काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो इसको हम लोग पार्ट में बना लेते हैं। और एक पार्ट जो मैं बनाऊंगा वो विंडोज़ के लिए बनाऊंगा, एक पार्ट बनाऊंगा।
लिनक्स के लिए। उसमें लिनक्स काली लिनक्स यूज़ करूँगा मैं। एंड तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर कि कैसे हम इसको कॉन्फ़िगर करते हैं और कैसे वेबसाइट ब्लॉकिंग करेंगे, कैशिंग करेंगे और बाकी सारा काम हम लोग कॉन्फ़िगरेशन नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तो फिलहाल की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।